रसमी तिथी को जो तुलसी की ठंडी को घी में भीगो कर अपनी काम ना करकर भगवान के सामने दिये में रख कर जला देता है, दिये की तरह उससे आरती उतार देता है, करते हैं उसका जनम दूसरी बार प्रत्री पर नहीं होता, वो भगवान के गोलों क धाम में जिंदगी बहुत तकलीफ है और में हो रा काम बहुत दिनों से लगयत मुँझें नहीं वह रहा हरा मुंग ले जाओ तीन चीज़ लेकर जाओ, मूं के दाने, चावल, बेलपत, चावल जो 31 लेकर गए हो, अपनी कामना करकर शंकर जी की देली पर रख दो, जो खटपत, कहीं पर भी ये कांत में उसको रख दिया जा, मूं के जो दाने लेकर गए हो, 31 वो नंदी के पास में, जो नंदी का पाउ उंचा रहता है, उस पाउं के पास रख दीजिए, और जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो, वो 31 बेल पत्र अशुक सुन्दरी वाली जो वहाँ पर, जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो, अपनी कामना करकर, पीला चंदन, लाल चंदन लगा कर, उस पे समर्पित करते जाओ, उसकी इंडी जहां से पानी बैता है, उस और होना चाहिए, आप निवेदन करकर देखो, अपने आप आपका काम हो गया होगा, बाबा से निवेदन को करो, क्यों भटता है? उस व्यक्ती का समर्ण करकर अखा-चावल, मतलब सेगे चावल के साथ, एक एक बेलपत्र, एकतीस बेलपत्र करकर, शिवजी के शिवलिंग पर सम्र्तित करी जाती है, मात्र दस्मी की तिथी के लिए, केवल दस्मी, चाह उजाला की हो, चैंदेरे की हे, कौन से महादेउ क को नाम लेना है जो चोटे-चोटे बच्चे रहते हैं कर देते के लिए यह पतना है 29 तारिक को यही महीन है उदर में एसलिक की रहती हो और जलन टाइप की होती हो उसके लिए भी श्रमवेश्वर महादेव के ठीक सामने आथा भगवान संकर के किसी भी शिविलिंग के सामने एक कांबे के लोके में जल रख लिए जल के अंदर तीन बेल पत्र डाल दीजिए ए उस जल को उठा कर लिया हिए एक रातरी तक घर के अंदर रखना है उस जल को श्रमवेश्वर महादेव का नाम लेकर जिस व्यक्ति को ऐस्रिती होती हो या उदर खराब रहता हो या भोजन नहीं पच्ता हो या पेट से जूड़ी हुई प्रावलम हो या बच्चेों को भो भोजन नहीं भाराव एसे व्यक्ति को उस जल को सुवेरे दोपर शाम तीन बार श्रमवेश्वर महादेव का नाम लेकर आच्मन कराना प्रारम कर दो पिलाना चालू कर दीजिए तीन या चार दिन पिलाओगे अपने अप उदर में भी आनंद रहेगा बच्चा भोजन कर करना भी प्राओगे चाउधा करोड सोने की मुद्रा का फल एक शमी के पत्ते में होता है शमी के पत्ते को चाहिए 21 हो 11 हो 51 हो उसको शहद में डुगो कर संतर भगवान के शिवलिंग पर उसको श्रंदार करो केबल चड़ाना नहीं है जब शहद में डूख जाएगा तो व का शंगार करो क्या होगा इससे तो यह कुरान करती है नर्वदा कुरान करती है शंकर का जब हम शमी के पत्ते को शहद में डुगो कर शंगार करते हैं शंकर करते हैं इसने मेरा श्रामण महीने में शंगार करा है तो क्यो ना मेरी इसका धन का शंगार करकर इसको कर से कोई महीए नहीं कर सकते हैं और च्हण श içकार वालक करना है इसकर महादेव का नाम लेकर 31 वियत्त को और कि रहें स्मर्ण करकर आखा चाल मतर सिखे चाल के साथ 11 वेलपत्र करकर शिवीजी के श्हिवलिंग पर सम्षित करी जाती है जोटे चोटे बच्चे रहते हैं कुछ बच्चों को माता जवरस्ती के भूजन करती है खिलाती है थोकती मारती खिलाती है कुछ कुछ बच्चे ऐसा रहते हैं में किमिपन रहते हैं अश् mold कर देते हैं और जलनको होती हो तो उसके दो किसे भी शिवलिग के सामने ताम्हें के लोटे में जल बख लेजिए जल के अंदर तीन बिलपत्र डाल दीजिए एक भीकल का पत्तर डाल दीजिए शमी के ग्यारा पत्य कलस को छुआ कर संकर्ठ भजवान के शिवलिंग पर श्रमधेश्वर महादेव के नाम से चड़ा देज़ें उस जल को उठा कर लिया है एक रात्री तक हर के अंदर रखना है उस जल को संबेश्वर महादेव का नाम लेकर जिस व्यक्ति को अईस्दिती होती हो या उदर खराब रहता हो या भोजन नहीं करता हो या पेट से जुड़ी हो प्रावलम हो या बच्चे को भोजन कराते हैं कर देते हो अईसे बच्चे को या भोजन नहीं भाराव इस व्यक्ति को उस जल को सुवेरे दो पर शाम पीन बार संबहिश्वर महादेव का नाम लेकर आच्मन कराना प्रादन कर दो पिलाना चालू कर दीगी तीन या चार दिन पिलाओ गए अपने अपने उदर में भी आ रातरी के बारा बजे दिये की लो में चंदर का दर्शन करते हैं उससे जोत प्रवल होती है हमारे या तो होगा वो नौमी की रातरी बारा बजे या दश्मी की रातरी की बारा बजे चंदर का दर्शन दीगी का हाथ में जला कर नाम गोतर अपना बोल कर नर्सिंग भगवा परश्यु महापुराण करती है तीन चार दिन का क्रम बहुत होता बढ़ता जाता केवल दस्मी चाय उजालकी हो चैन्देरे की कौन से महादेव का नाम लेना है श्रम भेश्वर महादेव जब कोई व्यक्ति चिर्चिर करता है क्रोध करता है गुस्सा करता है उमारा संकर मतलब सेग चावल के साथ 31 बयुपत्र करकर शिवजी के शिवलिंग पर सम्रतित करी जाती है मात्र दस्मी की तिथी के लिए केवल दस्मी के उजालकी हो चैन्देरे की कौन से महादेव का नाम लेना है श्रम भेश्वर महादेव जब लें शिवजी का ही चोटे-चोटे ब तुर्चुन मात जबर्ज्टी के भोजन कराथी है, खिलाती है, धौक पी मार पी खिलाती है, कुछ-कुछ बच्चे ऐसे रहते हैं, वो कुछ खाई नहीं पाते हैं, मुख में दो और वुमिटिंग कर देते हैं, उल्टी कर देते हैं, ऐसे बच्चों के लिए या जिस व्यक प्षान बड़न किया है श्रमभेश्वर महादेव के खीक सामने आथाथ भगवान संकर के किसी भी शिवलिंग के सामने एक काम्भे के लोके में जल रख लीजिए और जल के अंदर तीन बेल पत्र डाल दीजिए एक पीपल का पत्तर डाल दीजिए शमी के ग्यारा पत्ते कलस उसको छुआ कर संकर्ज भगवान के शिवलिंग पर श्रमभेश्वर महादेव के नाम से चड़ा दीजिए उस जल को उठा कर लियाए एक राक्तरी तक घर के अंदर रखना है उस जल को श्रमभेश्वर महादेव का नाम लेकर जिस व्यक्ति को एसलिटी होती हो या उदर खराब रहता हो या भोजन नहीं करता हो या पेट से जुड़ी होई प्रावलम हो या बच्चों को भोजन कराते हैं और वो वोमेंटिंग कर देते हो ऐसे बच्चे को या भोजन नहीं भारा हो ऐसे व्यक्ति को उस जल को सुबेरे दो पर शाम तीन बार श्रमभेश्वर मह आप लोग को अगर पंडी पर्दी पेसा जी का यह उपाय अच्छा लगा हो तो लाइक से सब्सक्राइब करिए करें विलेकन घंटी दवाईएगा ओम नमस्तु ग्यां